हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Archana. Welcome to my channel foodship. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं अपने नवरात्र के नौ दिन के व्रत की जो तैयारियां मैंने की हैं उसकी वीडियो आपके लिए लेकर आई हूं। हो सकता है आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल हो। आप में से बहुत लोग ऐसे होंगे जो आगे नौ दिन व्रत रहेंगे, तो उनके लिए ये वीडियो है। इस वीडियो में आप देखेंगे मैंने क्या-क्या तैयारियां की हैं और किस तरीके से चीज़ों को मैंने रखा है आगे नौ दिनों के लिए। तो हो सकता है आप भी इस तरीके से तैयारियां किए हों। तो आइए देखते हैं मैंने क्या-क्या चीज़ें खरीदी हैं और उनको मैंने किस तरीके से रखा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली में भी ज़रूर इसको फॉरवर्ड करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और हाँ, आगे नौ दिनों तक आप नौ तरीके की रेसिपीज़ देखेंगे मेरे चैनल पर। मेरा लंच, मेरा डिनर, हर चीज़ मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। उम्मीद करती हूँ आपसे मैंने ये जो बातें कही हैं उसको मैं आगे कंटिन्यू कर पाऊँगी। तो चीज़ों को मैंने रखा किस तरीके से है पहले मैं आपको वो दिखाती हूँ। तो एक पैन में मैंने एक चम्मच घी डाल दिया है और इसमें दो कप badam डाल दिया है। इसे हमने भूनना है। badam को भूनने में समय लगता है, करीब बारह से तेरह मिनट तक इसे हमने बिल्कुल धीमी आंच पर भूनना होता है। उतनी देर में क्या है, ये जो badam है ना बहुत ही अच्छी तरह करारा हो जाता है। ठंडा हो जाने के बाद ये बहुत ही अच्छी तरह क्रिस्पी हो जाएगा। तो पूरे बारह तेरह मिनट हो चुके हैं इसे भूनते हुए। आप देखेंगे भूनते समय ना इस तरीके से कोई कोई badam फटने लगता है। इसका मतलब है ये बहुत ही अच्छी तरह भून चुका है। अब एक प्लेट में इसे निकाल दें और एक साइड रख दें ताकि ये अच्छी तरह ठंडा हो जाए। मैंने इसमें सिर्फ घी का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो इसमें सेंधा नमक डालकर भी भून सकते हैं। अब इसी पैन में मैंने डेढ़ कप के करीब ये kaju डाल दिया है, ये टुकड़ा kaju है, और एक चम्मच इसमें घी डाल दिया है। इसे भी हम पाँच से छः मिनट या सात मिनट के लिए धीमी आंच पर भून लेंगे। आप चाहें तो इसमें नमक का इस्तेमाल यानी सेंधा नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मुझे क्या है नमक नहीं खाना है तो इसलिए मैंने इसे बिना नमक के भूना है। छः से सात मिनट तक एकदम धीमी आंच पर भून लिया था। अब इसे भी एक प्लेट में निकाल कर एक साइड रख दें ताकि ये अच्छी तरह ठंडा हो जाए। अब इसी पैन में मैं डाल रही हूँ दो कप मूंगफली। मूंगफली जो है बहुत ही अच्छा स्नैक्स का काम करता है। चाय पी रहे हैं या आप इसे अपने लंच या डिनर के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत ही हेल्दी होता है। दो कप मूंगफली लिया है मैंने और एक चम्मच घी डाल दिया है। अगर आप सेंधा नमक खाते हैं पूरे दिन तो आप सेंधा नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसे सिर्फ घी में भूना है।
बारह से तेरह मिनट एकदम धीमी आंच पर यानी लो फ्लेम पर हमने इसे भूनना होता है। उतनी देर में क्या है, ये जो मूंगफली है बहुत ही अच्छी तरह क्रिस्पी हो जाता है। ठंडा हो जाने के बाद इसे हम किसी एयर टाइट कंटेनर में रख देंगे। अब वापस से इसी पैन में मैंने एक चम्मच घी डाल दिया है और ये है ढाई सौ ग्राम मखाना। मखाना भी बहुत ही अच्छा स्नैक्स का काम करता है और इसे भी मैंने भुना है सिर्फ घी में। अगर आप सेंधा नमक खाते हैं तो आप थोड़ा सा सेंधा नमक इसके ऊपर स्प्रिंकल करके इसे भून सकते हैं, लेकिन मैं इसे सिर्फ घी में भून रही हूँ। सेंधा नमक का क्या है कि हमने व्रत में क्या होता है ना कि सिर्फ एक टाइम नमक खाना होता है, तो इसलिए इन सारी चीज़ों को मैंने बिना नमक के भुना है ताकि मैं इसे कभी भी किसी भी समय खा सकूँ। और जब नमक खाना होगा तो इसके ऊपर हल्का सा सेंधा नमक स्प्रिंकल कर सकते हैं और मिक्स करने के बाद खा सकते हैं। मखाना भून गया है, इसकी सबसे अच्छी पहचान है कि इसे आप हाथ से इस तरीके से मसलेंगे ना तो ये अच्छा सा पाउडर बनने लगेगा। इसका मतलब है ये बहुत ही अच्छी तरह भून गया है। करीब छः से सात मिनट या आठ मिनट का समय लगेगा इसे एकदम धीमी आंच पर भूनने में। अब एक साइड रख दें और ठंडा हो जाने के बाद किसी भी एयर टाइट कंटेनर में इसे रख लेंगे। ये है सामा का चावल, ये फलाहार होता है जो कि नवरात्र में खाया जाता है। इसे भी मैंने एक कंटेनर में डाल दिया है। और ये है चावल का आटा, यानी सामा का चावल जो होता है ना उसका आटा। इससे भी हम मैं आपके साथ बहुत सारी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये है सेंधा नमक। व्रत में क्या होता है ना कि साफ़ सफाई का बहुत ध्यान रखना पड़ता है, इसलिए मैंने इन सारे कंटेनर को अच्छी तरह धोकर धूप में सुखा लिया था और अब इन सारी चीज़ों को एक एक करके डब्बे में डालते जाएंगे। ये है सिंघाड़े का आटा। सिंघाड़े का आटा भी जो होता है ना बहुत ही हेल्दी होता है। व्रत में वही सब चीज़ें खाई जाती हैं जो आपकी सेहत के लिए बहुत ही लाभकारी हों। ये है कुट्टू का आटा। बेसिक जो चीज़ें होती हैं ना व्रत में खाने वाली, उन सारी चीज़ों को मैंने इकट्ठा कर लिया है। अब इन सब से जो रेसिपीज़ बनेंगी वो आप मेरे चैनल पर देखते रहेंगे। तो लेबलिंग भी मैंने इस तरीके से कर दी है। देखिए ये चावल का आटा है, यानी सामा चावल का आटा है। इस तरीके से क्या है, सारी चीज़ों को मैंने इकट्ठा कर लिया है और अब जब आगे नौ दिन हमने व्रत रहना है तो जो जो चीज़ें मैं इससे बनाती रहूँगी वो आपके साथ शेयर करती रहूँगी। ठंडा हो जाने के बाद एयर टाइट कंटेनर में रखें। उससे क्या है, ये जब तक ये रहेंगे ना एकदम क्रिस्पी और करारे रहेंगे। ये kaju भी इसमें डाल दिया है मैंने। एक चीज़ का ध्यान रखें, ये जो डब्बे हैं ना ये बिल्कुल पूरी तरह सूखे हुए होने चाहिए।
अब आप चाहें तो इन सारी चीज़ों को थोड़ा-थोड़ा इकट्ठा करके आप एक मिक्सचर भी बना सकते हैं, जो कि आप चाय या कॉफ़ी के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? उम्मीद करती हूँ बहुत पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको मेरी आगे आने वाली सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं हर रोज़ एक नई रेसिपीज़ के साथ, और कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा कि आपको रेसिपीज़ कैसी लगती हैं मेरे चैनल पर और वीडियो कैसी लगती हैं। Thank you.